तो दोस्तों, आज बिल्कुल पड़खच्चे उड़ा देंगे। मतलब भाई, ये मेरे हाथ में जो आप देख रहे हो ना, ये Computer मात्र पाँच हज़ार रुपए का है। और सबसे बड़ी चीज़, पहला ऑर्डर थर्टी फाइव हंड्रेड। कभी सोचा था आपने थर्टी फाइव हंड्रेड में यस यस पीसी मिल जाएगा। आज वो चीज़ करने वाले। फाइनली भाई, हमारी वेबसाइट यहाँ पे लाइव हो चुकी है। आप चाहो तो अपने पीसी पार्ट्स वहाँ से जाके परचेस कर सकते हो। सब कुछ शुरुआत हो चुका है। और मर्जे की चीज़ भाई, आज पहला हमारा जो Computer आ रहा है ये। अब ये देखो, वैसे तो ये फाइव थाउज़ेंड के आसपास की प्राइसिंग में मिल रहा है, बट पहले यूज़र को सिर्फ़ और सिर्फ़ थर्टी फाइव हंड्रेड। कैसे परचेज वर्चेज कर सकते हो, सब बताने वाला हूँ। शिपिंग हमारी तरफ़ से सब कुछ आपके घर पे यार पीसी एकदम धमाधम आ जाएगा। और यही वाला आज टेस्ट वेस्ट करेंगे, पूरा पीसी बिल्ड विल्ड करा जाएगा। सबसे पहले थोड़ा डिटेल बताऊँ कि आप ये पीसी यार बाय कैसे कर सकते हो। अब देखो, इसके लिए हमारी वेबसाइट है byte four PC B Y D four number वाला पीसी डॉट कॉम। यहाँ पे आप जाके खरीद तो सकते हो, बट सीन क्या है थोड़ा समझ लो पहले। अब देखो, ये पीसी हम लोग आज बिल्ड करने वाले हैं, इसको मैं जस्ट परचेज करके लाया हूँ। इसकी प्राइसिंग अगर आप खरीदने जाओगे तो फाइव थाउज़ेंड एट हंड्रेड के आसपास की मिलेगी। तो हाँ, अगर आप खरीदोगे हमारी यार website website five thousand eight hundred plus जो भी शिपिंग आपके एरिया का है, दिल्ली में हो तो बहुत ही कम लगेगा, बट हाँ अदर स्टेट्स के लिए थोड़ा सा ज्यादा होगा, वो वहां पे आप चेक कर सकते हो। सेकेंडरी चीज, अब भाई ये पीसी मैं आपके लिए बिल्ड कर रहा हूँ शो करने वीडियो वीडियो के लिए, पर मेरा कोई काम नहीं है। तो ये पहला Computer फाइव थाउज़ेंड एट हंड्रेड नहीं, ये भाई थर्टी फाइव हंड्रेड में बेच रहा हूँ। मतलब एक यूनिट है मेरे पास जो मैं बेच सकता हूँ थर्टी फाइव हंड्रेड में, तो ये एक यूजर को मिल जाएगी जो सबसे पहले ऑर्डर करेगा, सिंपल सी चीज है। बाकी उनके उसके बाद जो भी करेंगे फिफ्टी एट हंड्रेड भाई प्राइसिंग रहेगी। बाकी आओ मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ कैसे ऑर्डर वॉर्डर प्लेस करना है, फिर आओ यार बिल्ड विल्ड करते हैं। ठीक है दोस्तों, डायरेक्टली हम लोग यहाँ पे यार ऑन स्क्रीन आ चुके हैं। Here you can see the first look of our website. अभी अंडर बिल्ट है, मतलब अब ग्राफिक्स वाले काम बचे हैं, वो तो सब होता रहेगा। मेन अपना यार सारे कंपोनेंट वाले काम हो गए, यहाँ पे आप देख सकते हो अलग अलग चीजें आपको अलग अलग प्रोडक्ट्स यहाँ पे देखने को दिख जाएंगे। थोड़ी बहुत कस्टमाइजेशन बची है, फिर तो नेक्स्ट लेवल हो जाएगा, तो धीरे धीरे हो जाएगा। बाकी देखो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ सीन क्या है। यहाँ देखो आप चाहो तो अपने बिल्ट योर पीसी में जाके यार अपने मन पसंदीदा जो भी आपको पार्ट्स चाहिए वो आप यहाँ पे दे सकते हो। लाइक आपको पता नहीं है कितने रुपए में, तो रुपए वाला अमाउंट डाल के हमारे को सेंड कर दो, हम आपको यार जीमेल पे बता देंगे या पीसी का लिंक मिल जाएगा। अगर आपको पार्ट्स पता है तो यहाँ पे आप यार सारे पार्ट्स का नाम दे के भी सबमिट कर सकते हो, हम उसका रेट वेट पता करके बता देंगे आपको। मतलब इंस्टेंट हो जाएगा, आप परचेज वर्चेज कर सकते हो। बाकी कहीं पे जाने की जरूरत नहीं भाई, वेबसाइट पे ही फुल पेमेंट वेमेंट सबका सिस्टम इसी पे कर रखा है, तो कोई दिक्कत नहीं। अब मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ पार्ट्स वाला। बाकी मोर डिटेल्स आप देख लेना, ट्रैकिंग व्रैकिंग सब कुछ दे दिया है भाई। अच्छा चलो ये देखो यार लाइक फाइव थाउजेंड वाला यहाँ से शुरू करते हैं। सबसे पहले ये एक ही यूनिट बचा है मेरे पास, जैसा मैंने आप सबको बताया था, एक मैंने जो खरीदा है वही दे रहे हैं, तो वन स्टॉक है। इसका लिंक आपको तीनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, जो तीनों प्रोडक्ट दिखा रहा हूँ, इसको आप डायरेक्टली परचेज कर सकते हो। इसका थर्टी फाइव हंड्रेड प्राइस रहेगा। अगेन आपको कुछ नहीं करना यार, यहाँ पे जाओ बाय नाउ करो, बाय का ऑप्शन दिखा देता हूँ। यहाँ पिन कोड डाल के आप देख सकते हो कितने तारीख लगेगा, कितने दिन लगेंगे डिलीवरी में। एग्जाम्पल के तौर पर चलो ये तो एक आदमी को ही मिल पाएगा। ये वाला है जो नॉर्मल मैं प्राइस आपको बता रहा था फिफ्टी एट हंड्रेड वाला, तो ये सेवन थाउजेंड क्या है। तो यहाँ पे आप अगर थोड़ा स्क्रॉल करोगे तो आपको एसएसडी चूज करनी पड़ेगी। अगर एक सौ अट्ठाईस लोगे तो ये फाइव एट हंड्रेड का है, टू फिफ्टी सिक्स मैं प्रेफर करूंगा, ये आपको सिक्स थाउजेंड के आसपास का पड़ेगा। और फाइव वन टू एनवीएमई हो जाएगी, पर वो इतने का पड़ेगा। तो टू फिफ्टी सिक्स समझ लो आपको लेना है, इस पे आप गए, यहाँ से आप यार सीधे बाय नाउ पे क्लिक कर दोगे, बाय नाउ करोगे वैसे ही आपके पास ये पेज लोड हो जाएगा। यहाँ पे आपको बेसिकली ऑर्डर वाला पेज आ गया। यहाँ पे आपको अपनी डिटेल्स दे देनी है, लाइक वही अपना जो डिलीवरी के इंस्ट्रक्शंस रहते हैं, लाइक मैं थोड़ा सा फिल कर देता हूँ। अच्छा जैसे ही आप नाम वाम फिल कर लोगे ना, तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको यार सब शिपिंग वाला भी आ जाएगा, आपको कौन सा सेलेक्ट करना है तो तीन सौ उन्नीस रुपए के आसपास लग रहे हैं। तो टोटल प्राइसिंग आप देख सकते हो सिक्स थ्री वन एट में आपको पूरा पीसी मिल जाएगा। ये अगेन आप, आपके एरिया टू एरिया, अब आप भाई कोई तमिलनाडु रहता है तो दिल्ली से तमिलनाडु थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए वहां प्राइस थोड़ा बढ़ जाएगा। बाकी यहाँ नीचे आओगे तो आपको फोन पे का सपोर्ट मिलता है, तो प्लेस ऑर्डर करोगे फिर यहाँ से आपका डायरेक्टली, अब यहाँ से जैसे यार प्लेस ऑर्डर करोगे यहाँ पे आपके पास एक नया पेज आ जाएगा। अगेन फोन पे की तरफ से रहता है वो पेमेंट का जो भी रहेगा, तो वहां से आप पेमेंट वेमेंट कर सकते हो, बुक आ जाएगा आपके घर पे यार पहुंचा देंगे फटाफट से, ठीक है ना। तो ये कुछ सीन है। हाँ एक और ये पीसी भी है, ये अपना यार सात हजार के आसपास सिक्स नाइन डबल जीरो का है, बट ये आई फाइव के साथ है। मैंने जैसा बताया आई फाइव थर्ड जनरेशन वाला, तो ये और अच्छा है यार, पर उसके लिए फिर आप बजट देख लो थोड़ा बढ़ जाएगा। यहाँ पे एस एस डी चूज करके कर सकते हो। तो ये कंप्लीटली बाइंग का सीन है, ठीक है दोस्तों। ऑर्डर प्लेस का तो मैंने आपको यार कंप्लीटली बता दिया, साथ ही साथ मुझे नहीं पता भाई वीडियो खत्म होने से पहले सोल्ड हो जाए तो वो लपेटना आपका काम है। चलो पार्ट्स में आपको बता देता हूँ। अब सबसे पहले यार अगर पार्ट्स में बात करें तो जेब्रोनिक्स का हमने यहाँ कैबिनेट यूज करा है। देखो पीसी हमने काफी सस्ते में करा है, अगेन यार ये बोलना पड़ेगा, तो इसलिए कैबिनेट थोड़ा सस्ता मटेरियल उठाया। आप चाहो तो फ्यूचर में अपग्रेड अपग्रेड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, बट हाँ हमने एक बेसिक कैबिनेट उठाया, ज्यादा लाइट वाइट के चक्कर में नहीं गए वरना बहुत बजट बढ़ जाता, तो ठीक है। बाकी कैबिनेट के अलावा भाई मैंने बाकी सारे पार्ट्स में यार कोई कमी नहीं छोड़ी है, कोशिश रही है बेस्ट आपके लिए दिया जाए। तो सबसे पहले यार मदरबोर्ड ही आ जाता है। अब मदरबोर्ड यहाँ पे हमने यूज करा है जेब्रोनिक्स का, अगेन यार सस्ता बजट चलता है, H six one N V M E. आप सोच के देखो इस मदरबोर्ड में भाई आप ग्राफिक कार्ड लगा सकते हो, Intel I three I five I seven के प्रोसेसर लगा सकते हो, हाँ एक जनरेशन तक का रहेगा, लाइक फोर्थ तक आप लगा सकते हो। साथ ही साथ रैम आप इंस्टॉल करो भाई, दो रैम की स्टिक मिल जाते हैं, जीपीयू लगाओ, प्रोसेसर लगाओ। तो ये मदरबोर्ड हमने टॉप लॉन्च यूज करा, ये थोड़ा अपग्रेडेबल भी है, साथ में आपका काम भी हल्का फुल्का चली जाएगा। तो इतने सस्ते प्राइस में भाई जब ये ऐसी ऐसी चीजें ले रहे हैं तो काम अच्छा किया। ये तो हो गया भाई मदरबोर्ड का अपना सेट है, मतलब मदरबोर्ड। प्रोसेसर हमने यहाँ पे यूज करा है इंटेल का I three third generation. Again third generation पे हमने यार थोड़े टाइम पहले भी पीसी बिल्ड किया था, डिसेंट प्रोसेसर है। अभी गेमिंग वेमिंग देखने वाले तो आपको पता चल जाएगा, ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रखो भाई, इतने सस्ते में हमने जो पीसी करा है परफॉर्मेंस आपको पता चल जाएगी कैसी चल रही है। हाँ एक ओके ओके रिपोर्ट वाला प्रोसेसर है, बाकी देख के पता चलेगा वो तो। चलो ठीक है, ये प्रोसेसर हो गया। हाँ फैन भी आपको साथ में मिलेगा यार, जो भाई खरीदेंगे, जो भी खरीद रहा है थर्टी फाइव हंड्रेड में भी जो खरीद रहे हैं या फिर जिनके लिए फिफ्टी एट हंड्रेड रहा है, सबको ये सेम पार्ट्स मिलने वाले। यहाँ पे आपका प्रोसेसर आने वाला है, ठीक है। उसके अलावा बात करते हैं एसएसडी की, तो one twenty eight GB SSD लगाइए क्योंकि यार थोड़ा बजट कम था। हाँ आप अगर इसमें वही मैंने आपको दिखा दिया वहां पे ऑप्शन कैसे सेलेक्ट करना है, तो अगर आप टू फिफ्टी सिक्स करोगे थोड़े पैसे बढ़ेंगे, पर हाँ मैं प्रेफर करूंगा टू फिफ्टी सिक्स सही रहेगा यार। वन ट्वेंटी एट ओके रिपोर्ट है, बट इसमें आप फिर यार गेम्स ज्यादा उम्मीद मत रखना कि आप G T A five type क्योंकि स्टोरेज लग जाती है यार, वही है। कोशिश करना टू फिफ्टी सिक्स। बाकी ये भी हमने ऑप्शन में दे दिया है क्योंकि सस्ता हमें करना था। साथ ही साथ एट जीबी हम लोग रैम यूज कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, डी डी आर थ्री टाइप है, फोर तो नहीं आएगी, मदरबोर्ड अपना ऐसा है, तीन हंड्रेड मेगाहर्ट्ज पे चल रही है। तो बेसिक सारे काम, ये पता ऑफिस और ये नॉर्मल काम हो गया, या बहुत कैजुअल आपको पीसी वीसी चलाना पड़ता है, हार्ड गेमिंग वो सब के लिए नहीं है, हार्ड एडिटिंग, बट कैजुअल के लिए ठीक है। काफी लोगों का बजट नहीं होता तो भाई उनके लिए काम चल जाएगा। और साथ ही साथ ये अपना एक आ गया, ये तो पावर सप्लाई टू थर्टी वॉट की चल जाएगा।
ये सारे पार्ट्स मैंने लपेट लिए हैं, आओ पीसी बिल्ड करते हैं धुआंधार तेज़ी से। चलिए दोस्तों, फिर बिल्ड का टाइम हो जाए डायरेक्टली भाई, यहाँ पे हमारा ये आ गया मेन अपना मदरबोर्ड, ये प्रोसेसर प्रोसेसर अभी लगाते हैं। सबसे पहले इसे ओपन करता हूँ। वैसे देखा जाए तो यार ये पीसी की प्राइसिंग fifty eight hundred okay report के साथ आ रही है। हाँ एक चीज़ है यार, जो पहला यूजर उनको तो काफी सस्ते में यार, बिल्कुल हाफ से भी कम। और ये लो यार मदरबोर्ड अपना आ गया। कुछ चीजें अपने को मिलती है बेसिक यार, ये अपना आयो शील्ड ये सब आ गया। मैं इसको बाहर निकालता हूँ, मजा आएगा भाई। पांच हजार में आम टनटनाता हुआ। तो ये आ गया मेजर यूनिट अपना। इस डब्बे उब्बों को साइड करते हैं, जरा गौर फरमाइए। तो ये अपनी यार बेसिक बॉडी आई, ये आपका आ गया प्रोसेसर के लिए स्लॉट, ठीक है। ये रैम के लिए आ गया भाई। ये अपना एनवीएमई एसएसडी भी आप यहाँ पे लगा सकते हो, और ये जीपीयू के लिए। भाई दोस्तों साइड से देखिए तो आपको एचडीएमआई पोर्ट भी मिलता है, जो सबसे बेस्ट चीज है, क्योंकि एचडीएमआई देखो आज के टाइम पे यार नॉर्मल रहता है थोड़े अच्छे ग्राफिक्स के लिए, तो मिल रहा है। बाकी आओ यार, अगर मदरबोर्ड में इसके अलावा देखने लायक कुछ नहीं है, इसका हम बेसिकली ये वाला स्लॉट ओपन कर देते हैं और ये हटाया, ये मेन यूनिट है, इसको थोड़ा आराम से हटाने का। एक बार ये सब हो गया तो इसके बाद हमें यार सीधे प्रोसेसर पे पहुंच जाना है। एंड here it is भाई, ये अपना आ गया I three वाला है ना, I three का थर्ड जनरेशन है। आपको अगर भाई आई फाइव थर्ड जनरेशन चाहिए तो मैंने आपको बता दिया है, नीचे लिंक तो आपको मिल ही रहा होगा। तो अगर कोई भाई चाहे थोड़े से पैसे एक्स्ट्रा लगेंगे, थोड़ा वो महंगा प्रोसेसर है यार, तो उस पर भी आप जा सकते हो। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो I three third generation. अब बेसिक करना क्या है आप लोग को पता है, नहीं पता है तो थोड़ा ध्यान दीजिए यार। ये देखिए यहाँ पे एक ये कट दिख रहा है, ये थोड़ा लाइन टाइप का, और ये आप प्रोसेसर पे भी नोटिस करोगे तो इस तरीके की लाइन है। तो बस हमें ये दोनों लाइनों को मैच करना है। तो मैं सिनते यहाँ पे पहुंचूंगा, इसको यहाँ पे रखा, आराम से थोड़ा सेट कर देंगे, ठीक है। ये हो गया। अब इसको मैं ऐसे बंद कर दूंगा और ये अपना थोड़ा सही से बंद हो जाए। अब बारी है थोड़ी थर्मल पेस्ट की, तो ये सुई को हम लेते हैं और यहाँ पे यार सिंपली मैंने थोड़ा बहुत थर्मल पेस्ट लगाना जरूरी होता है हीट के लिए, तो इतना काफ़ी रहेगा। ओके रिपोर्ट के साथ ये भी डन। और मेजर अब अपना बॉक्स आ गया। बॉक्स देख के तो लगता है भाई इंटेल का आई फाइव है, बट ये फैन का हमें एक्सटर्नल लेना पड़ गया ना, क्योंकि प्रोसेसर तो भाई अब ये डिसकंटिन्यू हो चुके हैं। तो ये फैन आ गया और ये मैंने यहाँ से डब्बा उब्बा खोल के, फैन में वैसे लगा हुआ था यार थर्मल पेस्ट, नया ही था, चलो कोई नहीं है, इसको भी ले लेते हैं। फैन का सिस्टम तो सिंपल है यार, ये क्लिप वाला सिस्टम है इंटेल का, बहुत बेसिक टाइप का, तो इसको मैं फटाफट से अपना एरिया में कब्जा देते हैं फटाफट से। और ये प्रोसेस भाई अपना डन हो गया फैन का। तो ये फैन की वायर है और इसको हम लोग यार अगर आप ध्यान से नोटिस हाउस करोगे, ये रहा अपना प्लग, तो बेसिकली बस मैं उसमें जा रहा हूँ और इसको यार यहाँ पे कर देता हूँ कनेक्ट, तो परफेक्टली हो गया। तो इसी के साथ भाई अपना मदरबोर्ड ऑलमोस्ट सेट हो चुका है, मतलब जितने उपकरण थे मेजर। अब बस रैम बचा है, रैम लगाते हैं। यहाँ पे कुछ नहीं करना, वही मदरबोर्ड को रखेंगे। ये रैम स्टिक का एरिया आ गया। यहाँ हमने फन तरीके से भाई अभी उड़ी जाती भाई साहब, ये रैम को हमने लिया और ये आ जाए भाई बाहर, अभी उड़ते उड़ते बची है ये, ये लो यार ये भी आ गया अपना। तो सिंपल रैम का सिस्टम तो बड़ा सेम रहता है भाई। ये कट आपको बेसिकली नोटिस आउट करना पड़ता है मदरबोर्ड में, तो ये कट यहाँ से मैं मैच कराऊंगा, ये इस तरफ से जाएगा। और ये एट जीबी मेमोरी यहाँ पे मैं कर रहा हूँ प्लग इन, और मेरे हिसाब से ये बेहतरीन तरीके से आवाज आ गई ना, सेट हो गया है, तो ये हो गया। वैसे अगर मेरे पास यार थोड़े और हमारा बजट रहता तो मैं एनवीएमई भी लगवा देता, तो वो ज्यादा अच्छी रहती, चलो कोई नहीं। बाकी मेन काम अपना डन हो गया भाई, इतना ही काम होता है अपना हाई एस इसके अंदर। ये अपना प्रोसेसर हो गया, रैम, इसके अलावा एनवीएमई होती तो मजा ही थे। बाकी इसके अलावा मैंने यार यहाँ पे आप देख सकते हो कैबिनेट पूरा सेट ऑन कर लिया। इसमें मैंने पावर सप्लाई यहाँ पे प्री इंस्टॉल कर दिए, मतलब आपको ये सब कुछ, वैसे तो जो खरीदेगा भाई उसको सब मिलेगा ही, बट हाँ तब भी हमने यहाँ पावर सप्लाई सेट वेट करके एकदम अरेंजमेंट कर दिया। अब सीधे चलते हैं और मदरबोर्ड को इसमें इंस्टॉल मारते हैं ओके चलिए दोस्तों, फिर सब कुछ तैयार है तो ये रहा कैबिनेट अपना। अब इसको सीधे यहाँ पे मैं ले आता हूँ और ये स्लॉट में हमने बिठा दिया। कुछ नहीं है, मैंने ये देखो सकते हो यार, यहाँ पे पावर सप्लाई अपना पूरी तरीके से सेट ऑन हो रखा है। साथ में वायरिंग भी अभी ये मैनेज हो जाएगी। साथ में यहाँ पे हमें यार फ्रंट की कुछ केबल मिलती है, ये भी मैनेज कर लेंगे। दो चार मिनट का काम है। एक चीज और भाई, मदरबोर्ड के बॉक्स के साथ आपको एक आयो शील्ड मिली होगी, तो इसको हमें बाहर निकाल लेना है, सिंपल काम है। अच्छा, इसमें ये जो साइड होता है ये हमेशा जिसमें तीन ही होते हैं, नीचे की साइड जाएंगे और इसको हम यहाँ पे कर देते हैं इंस्टॉल परफेक्टली, एकदम जिसे बोलते हैं ना टॉप क्लास का, उस तरीके से। नाउ यू कैन सी यार ये पूरी तरीके से सेट हो गया। फ्यूचर में चाहो तो आप इसमें पंखे वंखे भी लगा सकते हो, ये ठीक है। अब इसके अलावा भाई अपना यार मेन यूनिट ले आते हैं, तो ये अपना आ गया। यस यार मदरबोर्ड, तो मदरबोर्ड अपना पहले ही सेट हम लोग काफी हद तक कर चुके हैं। अब इसको सिंपली बस मेरे को यहाँ पे लेके आना है और यहाँ पे स्लॉट में रख देना है, काम हो गया। इतना सिंपल सा चीज होता है, देख रहे हो। अब यहाँ पे आप देख सकते हो मदरबोर्ड सेट हो गया। अब नेक्स्ट क्या, समझदार को इशारा काफी है। बिल्कुल भाई हम इसको यार स्क्रू अप कर देंगे। अब इस तरीके के आपको स्क्रू मिलते हैं या इस कैबिनेट के साथ ही मिलते हैं, तो इसी स्क्रूज को हम बेसिकली यहाँ यूज करने वाले हैं। फट से भाई यहाँ पे मैं स्क्रू टाइट कर देता हूँ। एक बार ये कर लिया ना, ऑलमोस्ट पीसी डन है, बस उसके बाद तो कुछ बचा ही नहीं है। तो ये मैं फटाफट कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये भी अपना पूरा सेट हो गया। यहाँ कैबिनेट में आप देख सकते हो मदरबोर्ड अपना सेट। अब यहाँ पे मोस्टली अपना सारा काम डन हो चुका है, मतलब पीसी ऑलमोस्ट हमने यार बिल्ड कर लिया, यकीन करोगे। अब बस तार की बारी है, तो तार के लिए मैं ये ओपन कर लेता हूँ। ये अपना सेट यहाँ पे मिला था ना, और ये अपना जैसे ही खोलोगे तो इसमें से भतीड़ी ताड़े निकलेगी, पर कोई नहीं घबराना क्योंकि बस दो तार का हमें यूज करना है। इतना तो यार कोई भी क्लियर कर लेता है। लाइक ये देखो, सबसे पहले आपको एक हेल्दी वायर चाहिए, ये देख सकते हो ये काफी मोटी तगड़ी सी वायर है, यही हमें चाहिए। तो इसको हमें यार यहाँ पे कनेक्ट करना है। इसका सॉकेट भी आप देख सकते हो, तो परफेक्टली इसमें थोड़ा सा पावर लगता है, यकीन से मैं बोल सकता हूँ ये थोड़ी सी हैवी रहती है यार। तो इसमें थोड़ा दम लगाएंगे, आराम से कर देंगे, ऐसा ना हो मदरबोर्ड टूट जाए। एक बार ये सेट हो गई तो आपको भाई एक ऐसी, अब हाँ अब थोड़ी सी आपको पतले स्टाइल में मिलेगी। अब ये है अपने भाई सीपीयू को पावर देने के लिए, तो दो ही लोगों को पावर देना होता है, एक मदरबोर्ड को जो इससे दे दिया हमने, और सीपीयू को आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ। ठीक है, तो ये भी अपना डन हो चुका है यहाँ पे काम। बस दो ही चीजों को पावर देना था। अगर हमारे पास जीपीयू होता तो हमें जीपीयू के लिए चाहिए था, पर जीपीयू के लिए अगर आप कल को अपग्रेड करते हो तो पहले आप पावर सप्लाई में भी थोड़ा इन्वेस्ट कर लेना। बाकी वायर तो भाई मैं अभी मैनेज कर लूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैं आपको बताऊं ऑलमोस्ट हमने सब कुछ डन कर लिया, बस फ्रंट के कनेक्शन बचा और एसएसडी लगानी बची है। तो एसएसडी मैं यहाँ पे निकाल लेता हूँ, हमारी जो है ये here you can see, simple इसको हटाते हैं और ये अपनी एसएसडी आ गई। ये 128 है, तो वेरिएशन आपको मिल जाएगा, वेबसाइट से आप परचेज कर सकते हो। तो इसमें देख सकते हो ये हमारे को अपने को दो सॉकेट मिलते हैं इसके अंदर, ये ये डेटा ट्रांसफर, ये पावर के लिए। तो डेटा ट्रांसफर के लिए आपको मदरबोर्ड के साथ ऐसी केबल मिली थी साटा वाली, इसको एक को कनेक्ट कर देना यहाँ पे परफेक्टली, एक बार कर देना जरा, लीजिए सर ये कनेक्ट हो गई। अब मैं सिर्फ एग्जांपल के दिखा रहा हूँ, इसको साइड रख दो। और यहाँ पे आपको देखो साटा के पोर्ट्स मिलते हैं, चार मिलते हैं, तो मतलब चार आप एसएसडी हार्ड ड्राइव को भी कनेक्ट कर सकते हो। तो ये यहाँ पे किसी में भी मैं कनेक्ट कर देता हूँ, साथ में एनवीएमई का भी स्लॉट है, आप जानते ही हो।
तो ये अपनी कनेक्ट हो गई है। इसको मैं कहीं पे यार कर देता हूँ स्क्रू अप तो ये काम हो जाएगा अपना। हाँ, एक चीज़ बताना भूल गया, इसमें पावर भी तो आपको देनी पड़ेगी, सिर्फ़ डेटा थोड़ी ट्रांसफ़र करना है। तो पावर के लिए आपको यार ऐसी अपनी यार अगेन पावर तो सारी पावर सप्लाई देता है। पावर सप्लाई में से आपको ऐसा कुछ कनेक्शन देख रहे हो, एकदम सेम आपको साइज़ का और टाइप का मिल जाएगा तो इसके साथ यही चीज़ जाएगी। ये बस मैं यार परफेक्टली यहाँ पे कर देता हूँ कनेक्ट और ये सिस्टम सेट हो गया एसएसडी भी अपनी रेडी है। तो बस को कर देते हैं और फ्रंट के कनेक्शन बचे तो उसके लिए मैं प्रेफर करूँगा आप मैनुअल उठा लो, क्योंकि यार एचडी ऑडियो और ये सब की जहाँ पे भी पोर्ट्स रहते हैं यूएसबी वाले, वो आपको मैनुअल में बता रखा होता है। इजिली आप उससे कर लेना, बाकी ये अपना PC Build ऑलमोस्ट डन हो गया है, सब कुछ हो गया विंडोज़ बची बस। PC Build अपना डन हो गया, बस अब काम यहाँ पे यार आधे से ज़्यादा नहीं, सारा कुछ हो ही गया। अब आओ इसकी थोड़ी यार परफॉर्मेंस और ये सब चीज़ चेक मारेंगे। सबसे पहले विंडोज़ विंडोज़ रन करते हैं, उसके बाद ये सब चीज़ों पे भी नोटेड आउट करते हैं क्या कुछ है। चलिए सर पीसी अपना देख सकते हो यार, पूरी तरीके से बिल्ट ऑन हो गया, इसको परफेक्टली मैंने कर दिया। इवन अगर मैं आपको अंदर से भी दिखाऊँ तो देख रहे हो तारों वारों को थोड़ा सा मैनेज कर दिया है। वैसे भी अपना जो पीसी है ये तो ढक जाएगा आगे से, वो ढकने वाला सीन है। बाकी ओके रिपोर्ट है। अब मैं यहाँ पे इसको यार कर देता हूँ ऑन और लीजिए सर पीसी अपना स्टार्ट भी हो गया, परफेक्टली वर्किंग कर रहा है। और हेयर you can see यहाँ पे अपना स्क्रीन पे भी डिस्प्ले भी आ चुकी है, फन टच एकदम। अभी इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है तो आई बटन पे आपको टॉप क्लास बाय विंडोज़ टेन ही डलेगी इसमें, तो उसका वीडियो आपको मिल जाएगी, तो वो आपको चेकआउट कर लेना है, ठीक है। अभी मैं पहले विंडोज़ इसमें इंस्टॉल कर लेता हूँ, सारी चीज़ें सेट कर देता हूँ, फिर देखते हैं। चलिए दोस्तों अब टेस्ट हो जाए तो यहाँ विंडोज़ मैंने रेडी कर दिया, साथ ही साथ मैंने कुछ चीज़ें इसमें डाल दी और पीसी आप देख सकते हो टम टमाटम टाई टाई चले जा रहा है अपना धुआंधार। अब देखो यार ये gaming pc नहीं है इतना तो आप भी जानते हो, बट हाँ अगर आप आई फाइव वाला जो मैंने वेरिएंट नहीं दिखाया था आपको वो ले लेते हो तो वो थोड़ा हद तक गेमिंग हो जाता है। यहाँ की बात करूँ तो मैं कुछ ऐप्स चला के दिखाता हूँ। लाइक सबसे पहले अगर मैं बात करूँ हेयर you can see, अगर ब्राउजर में बात कर रहा हूँ, लाइक आप वेब सर्फिंग कर रहे हो, एग्जाम्पल के तौर पर वीडियो वॉचिंग कर रहे हो, वन जीरो एट जीरो पे आप देख सकते हो बिल्कुल इंडस्ट्री लेवल और बहुत अच्छी क्वालिटी आ रही है अगेन यार, मतलब one zero eight zero fine working कर रहा है। एक चीज और दोस्तों, इसके अलावा अगर आप बिजनेस बिजनेस के लिए कर रहे हो तब भी काफी अच्छा है। अगर वेबसाइट यार मैनेज करते हो या कुछ डेटा एंट्री टाइप का काम रहता है जैसे बिजनेस में, तो वो सब भी काफी अच्छा हो जाएगा। ये देख रहे हो मैं आपको ब्राउजिंग करके दिखा चुका हूं। इसके अलावा गौर फरमाइए जो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं ये भाई वर्ड एक्सेल है, मतलब अगर आपका डॉक्यूमेंट ये सब का काम है, प्रेजेंटेशन बनानी है, बहुत हल्का लाइट वेट एकदम एजुकेशन बेस का ही काम बता रहा हूँ, बट हाँ बहुत लाइट वेट है, कैन यूज इट भाई परफेक्टली। यहाँ पे आप देख सकते हो सारी चीजें वर्क कर रही है, मतलब बेसिक काम के लिए तो बहुत अच्छा है, जैसे स्टडी स्टडी के लिए किसी को चाहिए। और थर्टी फाइव हंड्रेड में तो भाई बहुत ही तगड़ी है, यहाँ पे आपको अलग अलग चीजें आप चला सकते हो, एक्सेल वेक्सेल सब चल जाएगा आराम से, आईडी कनेक्ट करो। उसके अलावा यार गेम्स का तो तभी हम लोग देख लेते हैं क्या सीन है। उसके अलावा बात, बात ही बात करता हूँ, हाँ वीडियोस प्लेबैक हो गया, ये सब का क्या है सीन, तो ये देखो देख सकते हो वीडियो वीडियो में कोई दिक्कत नहीं है यार। नॉर्मल टास्क के लिए बहुत सही पीसी है यार, मतलब हल्का फुल्का जिसके पास बजट नहीं है और कम में काम करना है। इवन यहाँ पे मैंने माइक्रोसॉफ्ट स्टोर भी चला दिया, ये भी यार फाइन है, मतलब कि हल्का फुल्का जितना भी ऐप जो सपोर्ट कर जाए उसको तो आप इंस्टॉल कर ही सकते हो, मतलब चल रहा है, कोई वैसी दिक्कत नहीं है। पर्सनली जैसे काफी लोग को बहुत लाइट काम रहता है, ऐसे बिजनेस के लिए चाहिए, उनके लिए काफी अच्छी डील रह सकती है। इसके अलावा एंड्रॉइड ऐप लाइक यार व्हाट्सएप काफी लोग प्रेफर करते हैं, तो ये सब चीजें अगर आप चलाना चाहते हो, एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ मैंने फेसबुक चला दिया, तो ये लाइट वेट एप्लीकेशन आप आराम से चला सकते हो। अभी मैं गेम्स पे नहीं आया हूँ, ये मैं सिर्फ आपको ऐप वेब बता रहा हूँ। फेसबुक हो गया या ये सब तो चलता ही है। इसके अलावा व्हाट्सएप ये मैसेजिंग ऐप है, ये सब यार ये तो हल्के ऐप है, ये आप कभी भी clash of clan type games ये सब खेल सकते हो मजे से। तो दोस्तों ये कुछ परफॉर्मेंस का सीन था इस पीसी का। अब आप बोलोगे भाई गेमिंग टेस्ट क्यों नहीं आपने किया? देखो मैं अगर आपको एक्चुअली बताऊं तो इसको गेमिंग के लिए डिजाइन नहीं किया गया, बट हाँ आप थोड़ी बहुत हल्की फुल्की गेमिंग कर सकते हो like Clash of Clan game चल जाएगी। माइनक्राफ्ट बिल्कुल लो सेटिंग में आप खेल सकते हो। जी टी 5 थोड़ी सी आया आगे आग वाला हो जाती है। तो इसके लिए मैं यही प्रेफर करूँगा, मैंने आपको आई फाइव वाला पीसी दिखाया था ना सेम कॉन्फ़िगरेशन रहेगा, बस वहाँ प्रोसेसर आई फाइव रहेगा। वहाँ आप थोड़ी बहुत गेमिंग कर पाओगे लाइक जी टी 5 भी चल जाती है हल्की फुल्की माइनक्राफ्ट अच्छे में। तो उसके लिए आप आई बटन पे वीडियो देख लेना परफॉर्मेंस चेक कर लेना, अगर ठीक लगती है तो आप वो परचेज कर सकते हो। थोड़ा सा ही महँगा रहेगा लाइक यार पंद्रह जो भी है उसकी प्राइस ही, थोड़ा वो प्रोसेसर महँगा है। बाकी ये ओवरऑल सीन था, ये पीसी बाई थर्टी फाइव यस ये वाला जो मैंने अभी आपके साथ ट्रायल मारा है, ये आपका थर्टी फाइव हंड्रेड में, देखते हैं किसके पास जाता है। तो ये कुछ सिस्टम है, बाकी हाँ आप वेबसाइट से सिक्योरली कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, वहाँ से शिपमेंट आपके घर पे डायरेक्टली आ ही जाएगा। और हाँ बस चालू करना है, लगाना है, ऑन करना है, विंडोज़ भी डली डलाई आएगी। तो ये कुछ सीन था, मतलब इस पीसी का मैंने आपको एक एग्जांपल दिखा दिया। ये सस्ते बजट में ऐसे ही कुछ खतरनाक खतरनाक pc build लाने वाले हैं। बाकी और चीजों के लिए यार आप वो वेबसाइट से हमारी यार जुड़े रह सकते हो, चैनल से कनेक्टेड रह सकते हो बाय सब्सक्राइब भी। बाकी ये कंप्लीटली ओवरऑल सीन था। होप सो यार आपको वीडियो पसंद आई हो, अगर पसंद आए तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।